हेलो गईज, वेलकम टू माचैनल स्पीड टूडे आज हम बात करने वोले टॉफ फिफ्टीन बेस्ट माइलेज कार्स की इस वीडो में हम आपको इसी फिफ्टीन कार्स बताएंगे जो की टैन लैक के बजट में आती है और उसके अंदर हमें सबसे ज़्यादा माइलेज देखने के लिए मिलती है तो चलिए शिरू करते हैं फिफ्टीन नमबर पर देखे तो यहाँ पर आती है टाटा पंच यह टाटा की तरफ से एक माइक्रो एस्टीव है लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ पेट्रोल की माइलेज की बात करेंगे इसकी क्लेम फिल एफिशेंसी की तरफ देखे तो है 20.09 किलोमीटर पर लीटर बाकी इस कार के एक शुरू प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 6.13 लाक रूपीस से जो कि टॉव मॉल्ट के लिए जाता है 10.20 लाक रूपीस तक 14 नमबर पर देखे तो यहां पर आती है हुन्डाई वेन्यू ये एक सब कॉम्पैक्ट एस्व है जो कि हमें इंडियन मार्किट में काफी टाइम से देखने के लिए मिलती है इस कार के अंदर विए 1.2 लीटर का naturally aspirated petrol engine देखने के लिए मिलता है और इसके अंदर विए manual और automatic दोनों ही options दिये गया है बाकी इस कार के अंदर ने एक diesel engine भी देखने के लिए मिलता है इस कार की petrol की claim fuel efficiency की तरफ देखे तो है 20.36 km पर लीटर बाकी इस कार के एक्षरों प्राइस की बात करें तो वो शिरू होता है 7.94 लाइक रूपीज से जो कि टॉमॉल्ट के ले जाता है 13.48 लाइक रूपीज तक 13 नमबर बढ़ देखें तो यहाँ पर आती है रेनोल की तरफ से काईगर इस कार को इंडिया में लाँच हुए वे काफी टाइम हो चुक है लेकिन इसकी सेल्स हमें इतनी ज़्यादा बढ़िया देखने के लिए नहीं मिलती है क्योंकि इस कार के अंदर में एक 1 लीटर का 3 सिलेंडर इंजन देखने के लिए मिलता है जिसके अंदर नहीं इतनी ज़्यादा बढ़िया पावर है और उसके जो रिफाइनमेंट लेवल है वो भी हमें काफी ज़्यादा कम देखने के लिए मिलते हैं और इस कार के अंदर भी है मैनुल और आटोमेटिक दोनों यह उप्शन दिये गए हैं बाकि इसकी क्लेंफिल अबशेंसी की तरफ देखे तो 20.5 किलोमेटर पर लीटर इस कार के एक शुरू प्रैस की बात करें तो वो शुरू होता है 6 लाक रुपीस से जो कि टॉव मॉल कर ले जाता है 11.23 लाक रुपीस तक 12 लंबर पर देखे तो यहां पर आती है मरुची सुजुकी अर्टिका यह कार भी अब इंडियन मार्केट में काफी टाइम से देखने के लिए मिलते हैं क्योंकि यह कार एक 7 सीटर एमपी भी है जो कि हमें बजट में देखने के लिए मिल जाती है इस कार के अंदर भी में manual or automatic दोनों इया ऊप्षन दिये गया है बाकी इस कार के अंदर में petrol के साथ एक CNG का भी अप्षन देखने के लिए मिलता है इस कार की petrol के अंदर claim fuel efficiency है 20.51 km पर लिटर और इस कार के एक शुरू प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 8.69 लाक रूपीस से जो कि टॉम मॉल के लिए जाता है 13.03 लाक रूपीस तक 11 नमबर पर देखे तो यहाँ पर आती है मरूती सुजुकी CS सुजुकी की तरफ से हमें दो सिटैनी देखने के लिए मिलते हैं अभी करेंट के टाइम है जो कि हैं डिजायर और CS CS की sales हमें current time में इतनी जाए बड़िया देखने के लिए नहीं मिलती है क्योंकि इस car के अंदर हमें नहीं इतनी जाए बड़िया future देखने के लिए मिलते हैं जो कि हमें updated sedans के अंदर देखने के लिए मिलते हैं जैसे कि VARNA या Vertis और ना ही इस car के अंदर हमें कोई भी टर्बो चार्ज इनन देखने के लिए मिलता है जो कि मैं बाकी सीडाइन्स के अंदर दिया गया है बाकी इस car के अंदर हो भी manual और automatic दोनों ही options दिये गया और इस car के पेटरोल के अंदर के inflation यह 20.65 km पर लीटर बाकी इस car के action room price की बात करें तो वो शुरू होता है 9.4 लाक रुपीज से जो कि टाव मॉल्ट के लिए जाता है 12.29 लाक रुपीज तक अभी इस car की sales इतनी ज़्यादा नहीं है तो इस car के उपर हमें कुछ discounts भी देखने के लिए मिलते हैं 10 नमबर पर देखें तो यहाँ पर हमें एक और माइक्रो स्वी देखने के लिए मिलते हैं जो कि हमारोती सुजुकी इगनिस इस car के एक शुरूम प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 5.84 लाक रुपीज से जो कि टॉप मल्ट के लिए जाता है 8.06 लाक रुपीज तक और इस car के उपर हमें काफी ज़्यादा बड़िया डिस्काउंट देखने के लिए मिल रहे हैं करेंट टाइम के अंदर देखने के लिए मिलता है जिसके साथ हमें मैनूल और ऑटोमेंटिक दोनों ही ऑप्शन दिये गया है बाकि इसकी क्लेम फ्लैफशन की तरफ देखे तो है 22.61 किलोमेटर पर लीटर और इस car के एक शुरूम प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 6.57 लाक रुपीज स जीये गया है बाकी इसकी के अंदर और दोनु का जैसी एक तरफ देखने के लिए मिलते निए कर्सके अंदर सेमें चेमें मिलता ४ा पॉं पॉं ट्यू लीटर का नैचरल पेट्रोल इंगन इसके साथ हमें मैनौर और ऑट्माटिक दोनों ही ऑप्शन जी ए गए बाकी बा पर लीटर और अब इन कार के एक शुरूं प्रैस की बात करें तो फ्रॉंक की प्राइस की बात करें तो स्वर्पाइस की बात करें तो यह पर मैं टेजर के अंदर आल्मोल्स 20-25 थाउड रूपी तक का प्रैस देखने के लिए मिलता है इस नमबर पर देखें तो यहां पर वीव में दो कार्स देखने के लिए मिलती है जैसे कि यहें टेजर और फ्रॉंप्रॉंस के अंदर सिर्पॉंग्स का इडिफ्रニुट देखने के लिए मिलता है ऐसे ही मारुति सुजू की बैलियो और टोयोटा गलैंजा इन दोनों अपर के अंदर वी अमें सिरफ looks का difference देखने के लिए मिलता है बाकी इन कार्स के अंदर है सेम इनने देखने के लिए मिलता है जो कि fronks के अंदर दिया गया था और इंके अंदर वे manual or automatic दोनों यह options दिए गए हैं बाकी इनकार की claim efficiency की तरफ देखे तो 22.94 km पर लीटर और अब इनकार की एक शुरूम प्राइस की बात करें तो बेलीनों के प्राइस टार्ट होता है 6.66 लाक रुपीज से जो कि टॉव मोल के लिए जाता है 9.83 लाक रुपीज तक वहीं पर Glanza के प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 6.86 लाक रुपीज से जो कि टॉव मोल के लिए जाता है 10 लाक रुपीज तक तो यहाँ पर भी हमने almost 20,000 रुपीज तक का प्राइस दिफ्रेंस देखने के लिए मिलता है फिफ्फ नमबर पर देखे तो यहाँ पर आती है केंट्री सेग्मेंट हैजबेक जो कि यह ए एल्टो के टेन इस कार के अंदर में 1 लीटर का नैच्रल या एस्परेटेट पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलता है बाकी इसके साथ है अपर में मैनलर उटोमेटि दोनों ही आप्षन्स दिए गए है और इस कार इक क्लेन फ्ले उप्षेंस की तरफ देखे तो 25 किलोमीटर पर लीटर बाकी इस कार के अंदर में वही सेम इनियन देखने के लिए मिलता है इस कार की claim efficiency की तरफ देखे तो 25.19 km पर लीटर बाकी इस कार के action price की बात करें तो वो शुरू होता है 5.54 लाक रुपीज से जो की Tom Wall के लिजाता है 7.38 लाक रुपीज तक थर्ड नमर पर देखे तो यहाँ पर आती है मलोती Suzuki Espresso इस कार के अंदर अभी हमें Alt और Wagner वाला ही सेम इनियन देखने के लिए मिलता है लेकिन इसकी claim efficiency के अंदर हमें थोड़ा वो difference देखने के लिए मिलता है इस कार की claim efficiency है 25.3 km पर लीटर बाकी इस कार के action price की बात करें तो वो शुरू होता है 4.26 लाक रुपीज से जो कि टॉब मॉल्ड के जाता है 6.12 लाक रुपीज तक सेकिंड नंबर पर देखें तो यहां पर आती है नुली लॉंच्ट मारूती सुसुकी स्विफ्ट इस कार के अंदर में 1.2 लीटर का इंजन देखने के लिए मिलता है लेकिन पहले आपर हमें 4 सिलेंडर यूनिट देखने के लिए मिलती थी लेकिन अब यह 3 सिलेंडर यूनिट कर दी गई है और पिछली जनरेशन स्विफ्ट से आपर हमें माईलेज के अंदर काफी ज़यदा चेंजिस देखने के लिए मिलते हैं बाकि इस कार के अंदर में मैंल और आटमेटिक दोनों ही options दिये गए हैं और उसकी claim flap chance की तरफ देखे तो 25.75 km पर लीटर अब इस कार के एक शुरू प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 6.49 लाक रुपीज से योकि टॉम माल जाता है 9.64 लाक रुपीज तक देखे तो 26.68 km पर लीटर बाकि इस कार के एक शुरू प्राइस की बात करें तो वो शुरू होता है 4.99 लाक रुपीज से जो कि टॉम माल जाता है 7.09 लाक रुपीज तक बाकि यही थी टॉफ 15 बेस्ट माइलेज कार जो कि हमें इंडिया के अंदर देखने के लिए मिलती है और वो 10 लाक रुपीज से कम के बजट में आती है अच्छी और बस इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ निया लेकर तब तक के लिए बाए